हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज के वीडियो में हम बात करेंगे how to watch Hulk movies in order. अब मानो या ना मानो, लेकिन Hulk की भी अपनी एक ऑडियंस है, क्योंकि ये बंदा जब Hulk बन जाता है तो जहां पे वो एक्शन करने लगता है, उसी के साथ साथ जब वो कॉमेडी करता है तो भाई मजा डबल हो जाता है। तो इसी वजह से लास्ट मेरी बैटमैन वाली वीडियो थी, उसमें किसी ने कमेंट किया था कि मैक भाई आप Hulk के ऊपर एक वीडियो बनाओ, तो उसी वजह से ये वीडियो बना रहा हूँ। चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए, बहुत सारे लोगों को क्या लगता है Hulk की एंट्री MCU में हुई थी The Incredible Hulk से, लेकिन ऐसा नहीं है गाइस। इसका रीजन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, आयरन मैन और कैप्टन अमेरिका की अगर आपने स्टार्टिंग की फिल्में देखी होंगी तो उसमें एग्जैक्टली दिखाया है कि वो कैसे नॉर्मल से आयरन मैन या फिर कैप्टन अमेरिका बने, लेकिन इनक्रेडिबल Hulk में वो चीज हमें देखने को ही नहीं मिलती। उसमें स्टार्टिंग से ही जो हीरो है यानी एडवर्ड नॉर्टन ने उस कैरेक्टर को प्ले किया है, वो Hulk बन चुका है। तो भाई वो Hulk बना कैसे, इसकी कहानी अगर आपको जाननी है तो आपको इस फिल्म को स्टार्टिंग से देखना जरूरी है। और इसकी सबसे पहली फिल्म आती है 2003 में बनी फिल्म Hulk. इसमें एरिक बेना नाम का एक्टर ने Hulk का रोल प्ले किया हुआ है और ये Hulk की एक्चुअली एक ओरिजिन कहानी है। देखिए, पूरी जितनी भी फिल्मों में आपने Hulk को देखा होगा तो आपको एक चीज समझ में आई होगी कि ये बंदा भी एक साइंटिस्ट है और ये गैमा रेडिएशन के ऊपर एक रिसर्च कर रहा होता है और एक रिसर्च के दरमियान एक्सीडेंट में ये Hulk बन जाता है। और ये Hulk बनने के बाद क्या-क्या हंगामा होता है वो आपको इस पहली वाली फिल्म में देखने को मिलेगा। अभी इसके बाद वही 2003 की Hulk फिल्म का ये लोग सीक्वल बनाने का सोच रहे थे, लेकिन उसके जो प्रोड्यूसर्स थे वो जस्ट सोच ही रहे थे तभी MCU वालों ने सोचा कि हम एक अलग सिनेमैटिक यूनिवर्स क्रिएट करेंगे और वहां पे हम लोग सारे सुपर हीरोज को रीइंस्टेट करेंगे। तो इसी वजह से इन्होंने क्या किया, Hulk के राइट्स फिल्म बनाने के वापस खरीद लिए और उसके ऊपर सेकंड फिल्म बनाई जिसका नाम है The Incredible Hulk. तो जिसने Hulk देखी है उसके बाद जो इनक्रेडिबल Hulk देखेगा उसको ऐसा लगेगा कि यार पहली मूवी में जो मजा था वो सेकंड मूवी में दुगना हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे लिटरली हमको विलन जो रहता है वो भी Hulk जैसा ही रहता है और हीरो जो है वो भी Hulk होता है। तो उनकी जो एंड में लड़ाई होती है भाई वो देखने में बहुत ज्यादा मजा आया था मेरे को। तो आपको कैसा लगा वो आप कमेंट करके बताओ। और अगर आपने ये फिल्म नहीं देखी है तो ये दोनों फिल्म है, लेकिन पहली Hulk और बाद में The Incredible Hulk इस सीक्वेंस में जरूर से देखिए। इसके बाद थर्ड फिल्म आती है द एवेंजर्स। इसमें Hulk जो है वो इंडिया चला गया है, मतलब हमारे हिंदुस्तान आया है और यहाँ पे उसको बुलाने आती है ब्लैक विडो। तो भाई साहब ब्लैक विडो का और Hulk का एक रिश्ता इस फिल्म में देखा जाए तो यहीं से स्टार्ट हो जाता है, बट यहाँ पे वो रोमांटिक एंगल डाला नहीं गया था। बट पहली उसकी मुलाकात ही सारे एवेंजर्स में से ब्लैक विडो के साथ होती है और वो उसे बोलती है कि हमारी धरती जो है वो खतरे में है, तो एवेंजर्स की टीम तैयार हो रही है तो वहां पे तुमको आना पड़ेगा। तो वो चला जाता है और फिर एवेंजर्स में जो हंगामा होता है वो देखने में तो बहुत ज्यादा मजा आता है। ये फिल्म को भी आप जरूर से देखना। इसके बाद फोर्थ नंबर पे जो फिल्म आती है, इस फिल्म का नाम है आयरन मैन 3। अगर आप ये फिल्म देखे होंगे तो आप सोच रहे होंगे भाई कहाँ है Hulk इस फिल्म में। तो Hulk का इस फिल्म में कैमियो है पोस्ट क्रेडिट या मिड क्रेडिट सीन में। तो अगर आपको सिर्फ आयरन मैन की फिल्म देखनी है तो वो आयरन मैन 3 देखिए, लेकिन पोस्ट क्रेडिट सीन अगर आपको ये देखना है तो आप यूट्यूब पे सर्च भी करोगे ना Iron Man 3 post credit scene, तो आपको देखने को मिल जाएगा, पूरी फिल्म देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद फिफ्थ नंबर पे जो मूवी आती है इसका नाम है एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन। तो ये वो फिल्म है जिसमें Hulk और ब्लैक विडो का रोमांटिक एंगल दिखाया गया है। तो मतलब ये फिल्म के पहले हम सोच ही नहीं पा रहे थे कि Hulk की भी कोई लव स्टोरी होगी। हालांकि Hulk की जो पुरानी लव स्टोरी Hulk और The Incredible Hulk में दिखाई है उसको तो बाद में इन्होंने कंटिन्यू नहीं किया, उस कहानी को वहीं पे छोड़ दिया। लेकिन यहाँ पे ब्लैक विडो की और उसकी जब एक रोमांटिक कहानी चल रही थी तो वो आगे कैसे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी वो अगर आपको देखना है तो ये फिल्म देखिए। और इसके अलावा ये फिल्म सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है वांडा और विजन के लिए, क्योंकि वांडा और विजन का डेब्यू एक्चुअली इस फिल्म से हुआ था। और अगर ये फिल्म आपने मिस की तो वांडा और विजन मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में आए कैसे वो आपको कतई समझ में नहीं आएगा। तो इस फिल्म को भी आप जरूर से देखिए, बहुत मजेदार फिल्म थी। इसके बाद 6 नंबर पे फिल्म आती है Thor Ragnarok. Age of Ultron के एंडिंग में ही Hulk ऐसा दिखाया है कि कहीं दूसरी दुनिया में चला गया है और वो दूसरी कौन सी दुनिया में चला जाता है वो आपको थॉर रैग्नारोक में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे थॉर के साथ साथ Hulk की इतनी जबरदस्त वाली एंट्री दिखाई गई है कि देख के मेरे को तो पर्सनली बहुत मजा आया था। और इस फिल्म में एक्चुअली आपको कई समय तक Hulk को Hulk के रूप में देखने को मिलेगा। यानी क्या होता है, मोस्ट ऑफ टाइम हमारे चेहरे के सामने वो जो मेन एक्टर प्ले कर रहा है इस रोल को, जिसका नाम है मार्क रफेलो, वो दिखते रहता है और Hulk सिर्फ फाइटिंग के टाइम पे आता है। लेकिन इस फिल्म में ऐसा नहीं होता है। इस फिल्म में स्टार्टिंग से ही Hulk Hulk रहता है, फिर कुछ टाइम गुजर जाने के बाद वो मार्क रफेलो वापस एक्टर के रूप में दिखाई देता है। तो इस वजह से जो Hulk के फैंस है उनको तो ये फिल्म बहुत ज्यादा मजेदार लगेगी। और मेरे हिसाब से अब तक जितनी भी थॉर की मूवीज बनी है उसकी सबसे बेस्ट मूवी है ये थॉर रैग्नारोक। उसके बाद सेवेंथ मूवी आती है एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर। तो भाई साहब अगर आपने एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर नहीं देखी तो आपको बता दूं कि एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर के पहले मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में जितनी भी सुपर हीरोज की मूवी बनी थी वो सारे सुपर हीरो इस एक मूवी में आपको देखने को मिलेंगे। यहां तक कि गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी के कैरेक्टर्स भी देखने को मिलेंगे। क्योंकि क्या हुआ था, एज ऑफ अल्ट्रॉन के पहले गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी का एंट्री तो हो गया था, लेकिन उनको एवेंजर्स के साथ कनेक्ट नहीं किया गया था। लेकिन इन्फिनिटी वॉर में ऐसा नहीं होता है, सारे सुपर हीरोज देखने को मिलते हैं सिवाय एक सुपर हीरो के जिसका नाम है एंटमैन। उसकी वजह यह रहती है कि उसकी एक इंडिविजुअल फिल्म आने वाली थी और वो एक अलग टाइमलाइन में वर्क कर रही थी, तो इस वजह से वो खाली इस फिल्म में नहीं दिखाई देता। लेकिन यहाँ पे फिर वो जो ब्लैक विडो और Hulk का जो एक रोमांटिक टच है उसको कंटिन्यू किया गया है, लेकिन वो कौन से हिसाब से किया गया मैं आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जब आप फिल्म देखो तो आपको समझ में आएगा।
और मेरी अब तक की जितनी भी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की मूवीज बनी है उसकी सबसे फेवरेट मूवी ये है इन्फिनिटी वॉर। उसके बाद 8 नंबर की मूवी आती है कैप्टन मार्वल। अब ये फिल्म जो है वो कैप्टन मार्वल की ओरिजिन स्टोरी बताता है, तो ये फिल्म आपको Hulk के लिए देखना जरूरी नहीं है। इसका जो कैमियो है वो एक पोस्ट क्रेडिट सीन में आता है, तो आप खाली सर्च कीजिए Captain Marvel post credit scene on YouTube, आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद 9th number की जो फिल्म आती है इसका नाम है एवेंजर्स एंड गेम। तो जैसे मैंने कहा था कि एंटमैन आपको वो फिल्म में नहीं दिखाई देगा इन्फिनिटी वॉर में, और कैप्टन मार्वल का तब तक इंट्रोडक्शन नहीं हुआ था MCU में, तो ये दो सुपर हीरो भी आपको एवेंजर्स एंड गेम में देखने को मिलेंगे। यानी एवेंजर्स एंड गेम एक्चुअल ऐसी मूवी है जिसमें पुराने जितने भी सुपर हीरोज है वो सब आपको देखने को मिलेंगे। और इन्फिनिटी वॉर के बाद एक इतना खतरनाक वाला क्लिफ हैंगर छोड़ दिया था फिल्म में कि आगे होगा तो क्या, तो उस सारे सवालों के जवाब अगर आपको चाहिए तो आपको एवेंजर्स एंड गेम देखना बहुत ही जरूरी पड़ेगा। और ये अब तक की जितनी भी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की मूवीज बनी है उसमें की सबसे ज्यादा बिजनेस करने वाली फिल्म है। और हालांकि ये जब रिलीज हुई थी उस वक्त ये दुनिया की सबसे ज्यादा बिजनेस करने वाली फिल्म बनी थी। इसके बाद टेंथ नंबर की जो मूवी आती है इसका नाम है Shang Chi and Legend of the Ten Rings. इसमें भी Hulk का आपको कैमियो देखने को मिलेगा पोस्ट क्रेडिट सीन में, तो आप सिंपल सी बात है यूट्यूब पे सर्च करो। पूरी फिल्म Hulk के लिए देखनी जरूरी नहीं है, लेकिन Shang Chi and the Legend of the Ten Rings ये जो फिल्म है, अगर आप एक्शन फिल्मों के दीवाने हो तो इसको जरूर से देखना, क्योंकि इसकी एक्शन जो है वो ताबड़तोड़ थी और इसकी जो वीएफएक्स है वो माइंड ब्लोइंग थे। इसके बाद इलेवेंथ नंबर पे Hulk आपको किसी मूवी में नजर नहीं आएगा, एक सीरीज में नजर आएगा जिसका नाम है, शायद आप सीरीज देखते हो तो समझ ही गए होंगे उस सीरीज का नाम, She Hulk attorney at law. इसमें शी Hulk है तो ही Hulk कैसे नहीं होगा। तो बस भाई उसमें आपको Hulk देखने को मिलेगा, लेकिन Hulk वो अवतार में आपको देखने को नहीं मिलेगा जो फिल्मों में दिखाई दिया था, थोड़ा डिफरेंट इसका अवतार आपको इसमें देखने को मिलेगा। लेकिन ये जो सीरीज है ये बहुत ज्यादा लोगों को इतनी पसंद नहीं आई थी जितनी बाकी मार्वल की सीरीज आई थी। तो ये आपके ऊपर है, अगर आपको देखनी है शी Hulk तो देखिए, एक डिफरेंट किस्म की सीरीज है, किसी को पसंद आई किसी को नहीं आई, आपको आ सकती है नहीं आ सकती है, मैं कुछ नहीं बोल सकता। तो बस गाइस आज की Hulk की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम है चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं और एक ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।